Hello students, today I am going to start 5th chapter, Order of Operations आज मैं आपका 5th chapter स्टार्ट करें, Order of Operations और हमारा 5-4th chapter जो है, वो complete हो चुका है ओके इस वाज हम करेंगे, let's try one इस exercise में जो question में आपको करवा होंगी, आपको वोही वाले question करना है जो टिक लगे हुए हैं, वो वाले तो इसका जो first question है, solve the following problems इसका एवाला question हम देखने हैं तो इस तरह की questions में क्या होता है, जिसमें multiply, plus, divide, minus, सब कुछ मिले हैं तो इसके लिए हमें क्या याद रखना पड़ता है, d, a, m, d, m, a, s d, mass, d का मतलब होता है, division, divide, m का मतलब होता है, multiplication, a का मतलब होता है, addition, और s का मतलब होता है, subtraction अब इस तरह की question में हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं, divide को solve करते हैं फिर उसके बाद multiply को solve करते हैं, फिर addition को, फिर subtraction को तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसमें डिवाइड है क्या तो हां हमको नजर आ रहा है कि इसके अंदर डिवाइड है तो 6 की टेबल में 6 कितनी बार आता है 1 बार तो हम लिखेंगे 5 5 into 8 plus 6 की टेबल में 6 कितनी बार आया 1 बार तो हमने लिख दिया 1 सबसे पहले हमने किसको से वल्व किया डिवाइड को प्लस 12 का 12 into 2 अब डिवाइड सॉल हो गया उसके बाद हम किसको सॉल करेंगे मल्टिप्लाय को तो हम देखेंगे इसमें मल्टिप्लाय है क्या दो जगे मल्टिप्लाय है एक यहां पर और एक यहां पर तो हम मल्टिप्लाय सॉल करेंगे 5 एड जा 40 प्लस 1 प्लस का प्लस 12 to the 24 अब क्या है एडिशन तो इन्स सब को प्लस कर देंगे तो हमारा आंसर आजाएगा 65 इसमें भी हम सबसे पहले डिवाइड को देखेंगे तो हम क्या करेंगे 12 प्लस 4 माइनस अब यहां 4 को लिखा 2 की टेबल में 8 कितनी बार आता है 4 बार इसलिए हमने लिखा 4 इन्टू 1 अब हम क्या करेंगे इन्टू देखेंगे इन्टू है multiply है यह रहा multiply है तो अब इस multiply को solve करेंगे 12 प्लस 4 माइनस 4 बन जा 4 अब प्लस करेंगे 12 प्लस 4 होता है 16 माइनस का 4 उता रहा 16 में से 4 हो गय है तो 12 अब next है इसमें भी divide है तो पहले divide को solve करता है 44 माइनस आप 48 6 डीबल में कितनी बार आता है 8 बार इसलिए 6 6d4 है या मनें लिखा 8 पर इन्टू फिर लिखा 4 फिर लिखा प्लस फिर लिखा 8 44 मानस 8 4 जा 32 प्लस 8 44 में से 32 गये तो क्या आया अब इसको तो हम इसको सॉल्व करेंगे तो हम इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं 44 में से पहले हम 32 माइनस कर देंगे तो आएगा 12 प्लस 8 का 8 12 में से 12 वर 8 को प्लस किया तो 20 तो आपको यह याद रखना है धिम माखे से याद रखोुव आप डिविजन पहले सबसे पहले करते डिवाइट को सौल करते फिर इडिशन संब्ट्रेक्षिं 59 доллар कि अब इसमें व सब्चरasures करेंगे इसमें डिवाइड है नहीं है मैनस का 8 उतारा प्लस का 33 उतारा अब 26 में से 8 मैनस करेंगे तो 18 प्लस 33 18 और 33 को प्लस किया तो 51 Next इसमें भी Divide नहीं है Multiply है हाँ है तो Multiply है Solve करते 2 to the 4 प्लस 36 प्लस 15 मैनस 17 अब 36 और 4 को प्लस किया तो 40 प्लस 15 उतारा मैनस 17 उतारा अब इस 45 को प्लस किया तो 55 मैनस 17 55 मैंस 17 किया तो 31 अब put the sign to make the following true यह रिखा है 4 6 4 equals to 20 अब हमें इसमें बीच में sign लगाना है कि ऐसे sign लगाना है कि 20 आए और यह statement जो है true हो जाए तो हम 6 4 जा 4 6 जा 24 multiply का sign लगाया हमने इन दोनों के बीच में और यहां माइनस का लगाया तो 24 सिग्जा हुआ 24 और 24 में से 4 गया तो 20 ऐसे sign लगा दिया चीक है अब put the sign 4 7 जा 28 28 में अगर हम 6 प्लस करेंगे तो क्या आएगा 34 और इसमें भी एसे करेंगे तो 7 4 जा 28 प्लस 6 34 तो यह क्या होगा तोनों equal हो गए अब question number second is solve the following इसमें 36 माइनस 3 into 4 15 माइनस 3 into 4 अब इसमें भी हम 36 का 36 किकते माइनस का माइनस लिखते डिवाइड वगेरा कुछ है नहीं इसमें multiply है तो पहले multiply को solve करते 3 4 12 15 माइनस 3 4 12 अब 36 में 12 गया तो 24 15 में से 12 गया 3 अब इसको हमने 3 की टेबल से काट दिया 3 वाणजा 3 3 8 जा 24 49 अपन 7 into 6 अपन 2 इंटो 5 तो हमने उतारा 49 अपन 7 into 60 अपन multiply को solve किया 2 5 जा 10 अब इसको काट दिया 10 वंजा 10 10 6 जा 60 7 वंजा 7 7 7 जा 49 7 6 जा क्यों होता है 42 तो इस इस यह मैस कॉपी वर्क यह आपके मैस कॉपी का वर्क है यह आपनी मैस कॉपी में करें ओके थैंक यू थैंक यू